Brought to you by Biz Analyst by Khatabook.
Bharat के कई छात्रों का सपना होता है कि वह विदेश जाकर पढ़ाई करें। ज़्यादातर के लिए ये सिर्फ सपना भर रह जाता है, लेकिन अब ऐसे छात्रों को चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब वह देश में रहकर ही दुनिया के शीर्ष विश्वविद्यालयों के साथ पढ़ाई कर सकते हैं। UGC के dual degree programme के तहत ये मुमकिन है। दरअसल UGC ने भारतीय और विदेशी विश्वविद्यालयों के बीच अकेडमिक सहयोग के संबंध में कुछ नए कदम उठाए हैं। इसके तहत नियमों में ढील देते हुए dual degree programme के प्रावधान सहित कुछ प्रमुख संशोधनों को मंजूरी दी गई है। 19 अप्रैल को उच्च नियामक शिक्षा की एक बैठक में ये फैसला लिया गया। इस फैसले की घोषणा करते हुए UGC के चेयरमैन एम जगदीश कुमार ने बताया कि नई व्यवस्था के तहत 3 प्रकार के कोर्स करने की इजाजत दी जाएगी। जगदीश कुमार के मुताबिक इन 3 प्रकार के कोर्सों में डुअल, जॉइंट और ट्विन डिग्री प्रोग्राम शामिल हैं। आइए अब ये जान लेते हैं कि ये कोर्स कैसे डिजाइन होंगे। सबसे पहले बात करेंगे dual degree की। इसमें एक भारतीय और दूसरा foreign university डिग्री की पढ़ाई कराई जाएगी। दोनों यूनिवर्सिटी अलग अलग डिग्री जारी करेंगी, लेकिन सब्जेक्ट एक ही होगा। इसके लिए 30 या उससे अधिक क्रेडिट स्कोर करना होगा। इसके बाद आते हैं ट्विन प्रोग्राम पर। ये एक तरह का एक्सचेंज प्रोग्राम है। इसमें छात्रों को कुछ सेमेस्टर की पढ़ाई विदेशी विश्वविद्यालयों में जाकर करनी होगी। इसके लिए भी 30% क्रेडिट स्कोर करना होगा। तीसरा और आखिरी joint degree. इसमें एक भारतीय और दूसरा विदेशी विश्वविद्यालय मिलाकर डिग्री प्रोग्राम चलाएंगे। हालांकि डिग्री इंडियन यूनिवर्सिटी की होगी, लेकिन उसमें दोनों यूनिवर्सिटी का लोगो होगा। इसके लिए भी कम से कम 30-30% क्रेडिट दोनों विश्वविद्यालयों से प्राप्त करने अनिवार्य होंगे। अब बात कर लेते हैं कि डिग्री कैसे दी जाएगी। प्रोफेसर जगदीश कुमार का कहना है कि नेक की तरफ से मान्यता प्राप्त कोई भी भारतीय संस्थान ऐसे विदेशी संस्थान के साथ सहयोग कर सकता है, लेकिन 4 पॉइंट स्केल सिस्टम के तहत इस भारतीय संस्थान का न्यूनतम स्कोर 3.01 होना चाहिए। नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क की यूनिवर्सिटी लिस्ट में टॉप 100 में शामिल संस्थान भी इसके लिए एलिजिबल होंगे। इसके अलावा कोई बेस्ट इंस्टीट्यूट भी किसी विदेशी इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी के साथ सहयोग कर सकता है। ऐसे संस्थान का टाइम्स उच्च शिक्षा या QS विश्व रैंकिंग के शीर्ष 1000 संस्थानों में शामिल होना जरूरी है। हालांकि UGC के चेयरमैन ने साफ किया है कि इन नियमों पर खरा उतरने वाले संस्थानों को अलग से कोई मान्यता या इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। ये तो हो गई डिग्री की बात। अब ये जान लेते हैं कि डिग्री प्रोग्राम किस पर लागू नहीं होगा।
एम जगदीश कुमार ने बताया था कि ये प्रोग्राम ऑनलाइन और डिस्टेंस मोड से चलने वाली डिग्री प्रोग्राम में लागू नहीं होगा। ये सभी पूरी तरह से फिजिकल क्लासरूम में चलने वाले प्रोग्राम होंगे। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि इन तीन प्रोग्राम के तहत छात्रों को विदेशी विश्वविद्यालयों में जाकर पढ़ाई करने का मौका मिलेगा। इसके अलावा इन प्रोग्राम में मेडिकल, लीगल और कृषि डिग्री प्रोग्राम शामिल नहीं किए जाएंगे। इससे पहले UGC ने छात्रों को विश्वविद्यालय से एक साथ दो डिग्री लेने की इजाजत दी थी। इसके तहत छात्रों के पास दोनों डिग्री फिजिकल मोड में पूरा करने का विकल्प होगा, यानी वे दोनों कोर्स के लिए कैंपस में रेगुलर क्लास अटेंड कर सकेंगे और परीक्षा दे सकेंगे। मेरा नाम है फातिमा ज़हरा। ऐसी ही और खबरें देखने के लिए जुड़े रहिए The Lallantop के साथ।